श्री शिवाय नमस्त व्यम जे माथादी दोस्तों आप सबका मेरे चैनल में स्वागत हैं। गणेजी की कता इस परका हैं। एक बुडिया थी, वह बहुत ही गरीव और रिष्टी हिन थी, उसके एक बेटा और बहुत ही। अब बुडिया सदेव गणेजी की पुजा खिया करती थी। एक दिन गणेजी प्रकट होकर उस बुडिया से बोले, बुडिया मा, तु जो चाए मांग ले। बुडिया बोले, मुझे तो मांगना नहीं आता, कैसे और क्या मांगू। तब गणेजी बोले, अपने बहु बेटे से पूच कर मांग ले। तब बुडिया ने अपने बेटे से कहा, गणेजी कहते हैं, तु कुछ मांग ले, पता मैं क्या मांगू। पुत्र ने कहा मा तू धन मांग ले बहु से पूचा तो बहु ने कहा नाती मांग ले तब बुढिया ने सोचा कि ये तो अपने अपने मतलब की बात खहरे हैं अता उस बुढिया ने फडोशिनों से पूचा तो उन्हों ने कहा बुढिया तू तो थोड़े दिन की जियेग क्यों तु धन मागें क्यों नाति मागें तु तो अपनी आखो की रोष्णी मांगले जिससे तेरी जिन्दकी आरां से कट जाए इसपर बुढिया बोली यदि आप प्रसन है तो मुझे नौ कोरोण की माया दे निरोगी काया दे अमरसवाग दे आखो की रोष्णी दे नापी दे पोता दे और सब परिवार को सुख दे और अंत में मौक्स दे यह सुनकर गणे जी बोले बुड़िया मा तुमने तो हमें ठग लिया फिर भी जो तुने मांगा है वह वच्छन के अनुसा सब तुझे मिलेगा और यह कहकर गणे जी अंतरधान हो गए उदर बुड़िया म माने जो कुछ मांगा वह सब कुछ मिल गया है गणे जी मारा जैसे तुमने उस बुड़िया मा को सब कुछ दिया वैसे सब को देना आसा करती हूं कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर जरू कीजिए और अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब बना न भूले और वैल बटन को पैस करे इससे क्या होगा कि मैं जो भी नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका आपको नोटिपीकेशन मिल जाएगा तब तक के लिए जै माता दी दोस्तों